तो as promised about the free makeup course तो ये है उसका फ़र्स्ट एपिसोड जहाँ पे हम बात करेंगे Essential tools and supplies की, कि अगर आप एक self makeup artist हो या फिर एक professional makeup artist हो, कौन से ऐसे टूल्स एंड supplies हैं जो आपके पास होने चाहिए, या फिर अगर आपके पास एक क्लाइंट आता है आपको वो सब टूल्स एंड supplies की क्या क्या ज़रूरत पड़ सकती है। तो without further ado let's get started. और हाँ, स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आगे आने वाले वीडियोस को आप मिस ना करो। तो अगर आप एक self makeup artist हो या professional makeup artist हो, सबसे पहली चीज जो आपके पास होना चाहिए वो होने चाहिए ब्रशेस। ब्रशेस की डिटेल के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। अभी हम बता देते हैं कि कुछ आपके पास फेस ब्रशेस होने चाहिए एंड कुछ आपके पास आई ब्रशेस होने चाहिए। एंड नेक्स्ट चीज जो आपके पास होनी चाहिए वो होनी चाहिए ब्यूटी ब्लेंडर्स। एक आपके पास नॉर्मल साइज का ब्यूटी ब्लेंडर होना चाहिए, यानी कि जो बड़ा वाला ब्यूटी ब्लेंडर मार्केट में अवेलेबल होता है वो आपके पास होना चाहिए, जिससे आप पूरा फेस कवर कर सकते हो। एंड नेक्स्ट चीज जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए एक छोटा ब्यूटी ब्लेंडर। ये छोटा ब्यूटी ब्लेंडर क्यों होता है, कभी कभार हमें अपने आईज के पास छोटे एरियाज में वर्क करना होता है जहाँ पे हमारा बड़ा ब्यूटी ब्लेंडर नहीं पहुँच पाता है, तो उस एरिया को वर्क करने के लिए हमारा ये छोटा ब्यूटी ब्लेंडर काम आएगा। सपोज हमको कहीं पे टच अप ही करना है, कहीं पे स्पॉट कंसीलिंग करनी है, तो उस जगह पे हमारा ये छोटा ब्यूटी ब्लेंडर बहुत काम आता है। नेक्स्ट हमारे पास होने चाहिए कुछ ब्लॉटिंग पेपर्स। ब्लॉटिंग पेपर्स का क्या काम होता है, ब्लॉटिंग पेपर्स आपके फेस से एक्स्ट्रा मेकअप एंड मेकअप के ऊपर से ऑयल सोक कर लेता है without disturbing your makeup. Suppose मैंने अभी मेकअप वेयर करा है एंड आपके क्लाइंट का आपने पूरा मेकअप कर दिया, पर उसकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली या स्वेट है, स्वेटी है एंड आप उसको बहुत ज़्यादा ऑयल आ रहा है, तो आप लोगे एक ब्लॉटिंग पेपर या उसको ब्लॉटिंग पेपर दे दोगे and she can blot her makeup. आप देखो सारा ऑयल यहाँ आ गया है एंड इसने मेरा मेकअप बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया। सो, ये काम होता है ब्यूटी ब्लॉटिंग पेपर्स का। इसको आप नोज पे या कहीं पे भी अगर आपका ऑयल आ रहा है, ये सारा ऑयल आपका सोक कर लेगा, जैसे मेरे ऑयल आ रहा है, एंड आपका मेकअप बेस भी बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं होगा। तो ये मस्ट हैव है। एंड ये एक ट्रैवल, आप अगर आप एक self makeup artist भी हो तो भी आपके पास होना चाहिए खुद के मेकअप करने के लिए। नेक्स्ट आपके पास होना चाहिए एक हैंड फैन। आपके पास चाहे एक इलेक्ट्रिक हैंड फैन हो या फिर नॉर्मल हैंड फैन हो। आगे के वीडियोस में आपको पता चलेगा कि हैंड फैन की क्या इंपॉर्टेंस है, बिकॉज जब भी हम मेकअप करते हैं या स्किन केयर करते हैं तो हमारे मेकअप के बीच में हमको टाइम देना पड़ता है, बट कभी कभार हमारा क्लाइंट बहुत जल्दी में होता है या हम बहुत जल्दी में होते हैं, उस केस में हमारा हैंड फैन बहुत ज़्यादा काम आता है, जिसकी बारीकी और डिटेल्स आपको नेक्स्ट वीडियोस में मिलेंगी। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, इस पूरे कोर्स में हम सिर्फ मेकअप नहीं बल्कि स्किन केयर भी इंक्लूड करेंगे, skin type, स्किन टोन सब कुछ इंक्लूडेड रहेगा। तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो। नेक्स्ट हमारे पास होने चाहिए कुछ वेट वाइप्स या फिर एक्सफोलिएटिंग वाइप्स। ये हमारे फेस को क्लीन करने में हेल्प करते हैं एंड और भी चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा काम आते हैं। प्लस इन ये हमारे सैनिटाइजेशन के भी बहुत ज़्यादा काम आते हैं। देन आपके पास होने चाहिए कुछ कॉटन पैड्स, मेकअप रिमूव ही करना हो गया या कुछ चीज़ फैल गई, कुछ आपको पोंछना है, then cotton pads will be a really helpful thing for you. उसके बाद आपके पास होना चाहिए एक हेड बैंड या फिर हेयर बैंड। ये किस लिए काम आता है? कभी भी अगर हम क्लाइंट को मेकअप कर रहे हैं, उनके बाल डिस्टर्ब ना हो बीच में बार बार, तो उस केस के लिए हम ये पहना देते हैं, यहाँ ये हम खुद पहन लेते हैं अगर एक self makeup artist है तो, जिससे हमारे बार बार बाल बीच में इरिटेट ना करें एंड हमारा बेस डिस्टर्ब ना हो। नेक्स्ट आपके पास जो मस्ट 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 हैव है इज अ मेकअप रिमूवर। ये आपके पास होना ही चाहिए। कोई भी छोटी सी मिस्टेक आपको करेक्ट करनी है तो उस केस के लिए आपके पास मेकअप रिमूवर बहुत ज़्यादा काम आएगा। देन आपके पास होना चाहिए एक ये डॉक्टर टेप टाइप का टेप। आप डबल टेप भी ले सकते हो पर डॉक्टर टेप भी ले सकते हो। मैं डबल टेप इसलिए नहीं सजेस्ट करूंगी बिकॉज डबल टेप का ग्लू बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। अगर आप उसको स्किन पे लगाओगे तो आपकी स्किन इरिटेट हो सकती है। तो अगर आप एक डॉक्टर टेप यूज़ करोगे, ये आपके आई मेकअप में काम आ सकता है। अगर कहीं पे ग्लिटर फॉल आउट है, आप सिंपली इसको प्रेस करके आपका ग्लिटर निकल सकता है। इसके अंदर ज़्यादा ग्लू नहीं होता है एंड हेंस ये आपके फेस पे लगाने के बाद आपके बेस को भी डिस्टर्ब नहीं करता है। बहुत ही नॉमिनल आता है, मतलब बहुत ज़्यादा महंगा नहीं आता है, तो ये आपके पास डेफिनेटली होना चाहिए बिकॉज ग्लिटर फॉल आउट होने के बाद उन ग्लिटर्स को हटाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उस केस में सबसे ज़्यादा काम आता है ये टेप। या फिर अगर आपने आपके क्लाइंट ने मांग लिया है कि हमको बहुत ज़्यादा प्रिसाइज्ड आई मेकअप चाहिए, बहुत ज़्यादा हमको चाहिए कि एकदम शार्प मेकअप लगे, तो उस केस में हमारा डबल टेप या डॉक्टर टेप बहुत ज़्यादा काम आएगा। नेक्स्ट आपके पास एक होने चाहिए ट्वीजर्स। ये आपके आई लैशेज लगाने में भी हेल्प करते हैं या फिर आपके आईब्राउज को प्लग करने में भी हेल्प करते हैं। अगर आपके क्लाइंट के कभी कभार आपको बाद में बाल दिख जाता है आईब्राउज के पास कि एक दो बाल एक्स्ट्रा है जो बहुत ज़्यादा मेकअप में डिस्टर्ब करें, then you can simply pluck it with a tweezer. Next आपके पास होने चाहिए कुछ फैशन टेप्स। फैशन टेप्स का क्या काम होता है, ये ट्रांसपेरेंट टेप होते हैं। अगर ब्लाउज डीप है, आपका क्लाइंट कंफर्टेबल नहीं है, दो किसी टेलर ने गलत सिल दिया, अब एंड में क्या करेगा, रोएगा तो नहीं है ना, तो उसकी इसमें आप फैशन टेप लगा लो, वेरी कंफर्टेबल, बॉडी को डिस्टर्ब भी नहीं करता है, इरिटेट भी नहीं करता है, एंड आपके ब्लाउजेस को या टेप दुपट्टा को बहुत अच्छे से होल्ड करके भी रखता है। तो fashion tape are a must and सबकी लिंक्स जो जो मिलेंगी मेरे को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाके आराम से बाय कर सकते हो। ये कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है। नेक्स्ट आपके पास होना चाहिए कुछ ईयरबड्स या क्यू टिप। सबसे इम्पॉर्टेंट काम इनका क्या होता है, आपका मस्कारा फैल गया, आप मस्का मस्कारा फैल गया है, उसको ड्राई होने दो, इसको आराम से क्यू टिप से रोल करो, आपका बेस डिस्टर्ब किए बिना आपका सारा मस्कारा बाहर आ जाएगा। लिपस्टिक फैल गई है, कंसीलर लेके हल्का सा इसको सही कर लो, तो ये क्यू टिप बहुत ज़्यादा काम आती है। आपने अपनी ब्राइड को लेंस पहनाया, खुद लेंस पहने, आपने मेकअप के बाद पहने या मेकअप करने के बाद भी आपकी आईज वाटरी हो रही है। किसी किसी क्लाइंट को आप काजल लगाते हो तो आईज बहुत ज़्यादा वाटरी हो जाती है, सेंसिटिव होती है आईज, उस केस में पानी आता है तो आपको डर लगता है आपका मेकअप ना खराब हो जाए। तो उस केस में ये क्यू टिप बहुत ज़्यादा काम आती है। ये क्या करती है, आप हमारा आंसू यहाँ से आता है तो सिंपली इसको यहाँ पे लगा दो तो ये आपका सारा पानी सोक कर लेगा एंड आपका आई का मेकअप या फेस का मेकअप बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगा। तो ये था मेरा episode one of the makeup series. Next video में हम बात करेंगे ब्रशेस के बारे में, फेस ब्रशेस कौन से होते हैं, आई ब्रशेस कौन से होते हैं, कौन सा ब्रश किस काम के लिए आता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye guys.